The master Prakash classes में आप सभी साथियों का स्वागत है। पार्ट टू पे हम लोग आते हैं समान अध्ययन पे। समान अध्ययन का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, ये आपका तीसरा सेट है और उसी को हम लोग कंटिन्यू करते हुए आगे की तरफ बढ़ते हैं, जिससे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कुछ इस तरीके से है। इसमें कह रहा है कि, और पहला क्वेश्चन आपका 41 नंबर से स्टार्ट होगा। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि वर्ष 1526 में पानीपत का युद्ध बाबर और डॉट डॉट के बीच लड़ा गया था। तो मेरे साथ ही आपको बताना है कि इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा। तो इसका सही जवाब जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, डी नंबर बिल्कुल राइट आंसर होगा। इब्राहिम लोदी के बीच, इब्राहिम लोदी के बीच और बाबर के बीच हुआ था। कब? 1526 ईस्वी में, और 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को लड़ा गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड आपसे ये कह रहा है कि व्यापारिक कंपनियों ने मुगल सम्राट के दौरान 1605 में भारत में मछलीपट्टनम में अपना ठिकाना स्थापित किया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, कह रहे हैं कि 1605 ईस्वी में मछलीपट्टनम में अपना ठिकाना स्थापित कौन किया था। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा 42 का डी बिल्कुल सही आंसर होगा। डच जो थे वो स्थापित किए थे अपनी कंपनी। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे। तो आर्य समाज के आपको बताना है कि संस्थापक कौन थे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी बिल्कुल सही जवाब होगा, दयानंद सरस्वती जी इसका राइट आंसर होगा। चलिए 44 की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपको बताना है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से किसे गांधी जी अपने राजनीतिक गुरु मानते थे। तो इसका आपको बताना है कि सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो डी बिल्कुल सही जवाब होगा। गोपाल कृष्ण गोखले जी को ये अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। कौन? महात्मा गांधी जी, बापू जी। चलिए साहब अगला क्वेश्चन आपको बताना है, 45 नंबर कह रहे हैं भारत का संविधान दिवस को मनाया जाता है। तो आपको बताना है कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है। तो 45 का जो राइट आंसर होगा, क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि हमारा जो संविधान बन गया था वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक हमारा क्या हो गया था, कंप्लीट हो गया था।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, और इसी दिन हम लोग क्या मनाते हैं, संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं, 26 नवंबर। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, कह रहे हैं भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो आप जानते हैं कि भारतीय संविधान में जब हमारा संविधान लागू हुआ था तो उस समय आठ अनुसूचियां थीं, और वर्तमान का जिक्र किया गया है तो वर्तमान में आप जानते हैं कि कितनी अनुसूचियां हैं, बारह, बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन का जिक्र करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारतीय नागरिकता किसके द्वारा दी जाती है? तो अब ये आपको बताना है कि भारत में नागरिकता कौन देगा, भारत के राष्ट्रपति देंगे, प्रधानमंत्री देंगे, विदेश मंत्रालय देगी या गृह मंत्रालय द्वारा नागरिकता कौन देगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब आपका होगा ए नंबर, राष्ट्रपति द्वारा भारत की नागरिकता दी जाती है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, इसमें आपको बताना है, कह रहा है राष्ट्रपति किसके परामर्श में संसद के सभी सत्र आयोजित और स्थगित करते हैं? तो ये आपको बताना है कि राष्ट्रपति जो होता है किसके परामर्श पर स्थगित कर सकता है और आयोजित भी कर सकता है। तो मेरे साथी इसका जो सही जवाब होगा डी, बिल्कुल राइट आंसर होगा, मंत्री परिषद के सलाह पर वो ऐसा कर सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 49 में आपको बताना है, कह रहे हैं लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा 49 का सी बिल्कुल सही जवाब होगा, लोकसभा उपाध्यक्ष को ये अपना त्यागपत्र दे सकते हैं। कौन? लोकसभा अध्यक्ष। चलिए चलिए साथी अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, कह रहे हैं पचास नंबर, सूर्य की सबसे बाहरी परत को क्या कहा जाता है? तो सूर्य के सबसे बाहरी परत को क्या कहा जाता है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टी का डी बिल्कुल ना। इस समय आप जानते हैं कोरोना वेरिएंट भी बहुत तेज़ी से चल रहा है, तो इसका जो राइट आंसर होगा कोरोना, बिल्कुल राइट आंसर होगा। सूर्य के बाह्य परत को हम कोरोना नाम से जानते हैं। चलिए साहब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे बताना है, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है और ये बचपन से ही पढ़ते आए होंगे आप। इसमें कह रहा है कि दोनों गोलार्ध पर समान दिन रात, वो कौन सा तिथि है जिस पर दोनों गोलार्ध में समान दिन और रात समान समय के होते हैं? तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसका जो राइट आंसर होगा वो सी बिल्कुल सही जवाब होगा ना। 21 मार्च और 23 सितंबर को दोनों का समय जो होता है वो क्या होता है? समान होता है। दोनों गोलार्ध पर समान दिन रात इन दिनों में होते हैं। तो कौन सा टाइम होता है? 21 मार्च और 23 सितंबर के दिन को ही होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किस राज्य में सबसे लंबी तटरेखा है? तो मेरे साथी इसका जो सही जवाब होगा वो आपका कौन सा हो जाएगा? गुजरात, जो कि सबसे अधिक तटीय रेखा बनाता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा सी बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग फटाफट बताते चलिए। इसमें कह रहे हैं भारतवर्ष में खरीफ की फसल की कटाई वर्ष के किन महीनों में की जाती है? तो मेरे साथ ही इसका जो सही जवाब होगा वो आपका सी बिल्कुल सही जवाब होगा, सितंबर और अक्टूबर माह में ना खरीफ की फसल काटी जाती है। खरीफ के अंदर आप जानते हैं कि मक्का, जूट, मूंगफली, बाजरा, जौ, ये सारी चीज़ें आती हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, तो इसका फटाफट आप लोग आंसर बताते चलिए। इसमें कह रहे हैं कि भौतिक मात्रा जर्ग की इकाई क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी बिल्कुल सही जवाब होगा, मीटर प्रति सेकेंड घन इसका राइट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कह रहे हैं जीरो कैल-, केल्विन किसके बराबर होता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा इसी को हम लोग क्या कह देते हैं, परम शून्य ताप भी कहा जाता है। और ये जो बराबर होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड के ये क्या होता है, बराबर होता है। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो भी बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि धातुएँ विद्युत का वाहन करती हैं, तो आपको बताना है कि धातु में किसके कारण विद्युत का प्रवाह होता है। तो इसका जो सही जवाब होगा, ये बचपन से आप लोग सीखते पढ़ते आए हैं, तो मेरे भाई मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण ही संभव है कि किसी भी कंडक्टर में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि कोशिकाओं के अध्ययन को डॉट डॉट कहते हैं। तो आपको बताना है कि कोशिकाओं के अध्ययन को क्या कहते हैं। इसका जो सही आंसर होगा ए बिल्कुल सही जवाब होगा, साइटोलॉजी कोशिकाओं के अध्ययन को कहते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, कह रहे हैं गाजर का नारंगी रंग किस वर्णक के कारण होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा आपका बी बिल्कुल सही जवाब होगा, कैरोटीन के कारण जो गाजर का रंग होता है ना नारंगी होता है। किसके कारण? कैरोटीन के कारण। चलिए साहब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, इसमें कह रहे हैं एक टेराबाइट कितने गीगाबाइट के बराबर होता है? तो मेरे साथी हर एक सेट में आपको एक कंप्यूटर का क्वेश्चन मिल रहा है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका डी बिल्कुल सही जवाब होगा, एक टेराबाइट एक हज़ार चौबीस गुणे एक हज़ार चौबीस के बराबर होता है गीगाबाइट के। चलिए अगले क्वेश्चन का जिक्र करते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, कह रहे हैं केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो जो इसका राइट आंसर होगा सिक्सटी का जो सही जवाब होगा आपका डी बिल्कुल सही आंसर होगा, राजस्थान मेरे साथी सही जवाब होगा। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहे हैं कि भांगड़ा कहाँ का लोक नृत्य है? तो इसका जो सही जवाब होगा आप जानते हैं कि भांगड़ा जो लोक नृत्य है वो कहाँ का है? पंजाब का है। इसमें कोई डाउट नहीं होनी चाहिए आप लोगों को किसी प्रकार का। चलिए सर, तो ये भांगड़ा हो गया, गिद्धा डांस भी यहीं का है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है सूचना का अधिकार अधिनियम के उपबंधों के अधीन रहते हुए इनमें से किसे सूचना का अधिकार होगा? तो आपको बताना है कि इसका जो सही जवाब होगा वो आपका क्या हो जाएगा, सभी नागरिकों को सूचना का अधिकार होता है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है आतंकवाद से निपटने के लिए पुलिस में बनी नवीन इकाई आरटीएस को किसकी विस्फोटक होने की सूचना पर कौन सा दस्तक भेजा जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा, कह रहे हैं कि 63 में आतंकवाद से निपटने के लिए पुलिस द्वारा जो नवीन इकाई एटीएस विस्फोटक होने की सूचना पर कौन सा दस्ता भेजा जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरे भाई ये बिल्कुल सही जवाब होगा, बम निरोधक दस्ता भेजा जाएगा।
तो इसका जो राइट आंसर होगा ए बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं, फटाफट आंसर बताते चलिए। उत्तर प्रदेश में होली के त्यौहार पर लठमार होली मनाई जाती है। तो मेरे साथी आप न्यूज़ में अगर आप देखते भी होंगे तो ठीक ना, ये सारी चीज़ें आपको वैसे भी पता होंगी। तो इसका जो सही जवाब होगा वो आपका कहाँ पे हो जाता है, लठमार होली मेरे भाई ये हमारे ख्याल से मथुरा में होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, चार ऑप्शन आपके सामने दिया गया है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका क्या हो जाएगा, मथुरा बिल्कुल सही जवाब होगा। तो ये कहाँ पे मनाया जाता है, मथुरा में मनाया जाता है। लठमार होली जो है वो मथुरा में मनाया जाता है, लेकिन इसका जो सही जवाब होगा बी बिल्कुल सही जवाब होगा। मथुरा के बरसाना में लठमार होली खेली जाती है। चलिए तो अगला क्वेश्चन आपको बताना है, निम्नलिखित राज्यों में से किसे उत्तर प्रदेश की सीमा नहीं लगती है? तो इसका जो सही जवाब होगा, राज्य दिए गए हैं उसमें से आपको बताना है कि किसकी सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है। चलिए अगले क्वेश्चन का जिक्र करते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, कह रहे हैं भारतीय दंड संहिता के अनुसार निम्नलिखित निष्कर्ष में से कौन सा सही होगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, आप पढ़ लीजिएगा, इसमें से कह रहे हैं कि कौन सा निष्कर्ष आपका सही होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा आराम से पढ़ लीजिएगा। पहला वाला ये आपका कह रहे हैं कि ए एक छड़ी से जेड को 50 बार मारता है, यदि एक प्रहार के लिए एक साल की सज़ा है तो ए को सज़ा के लिए 50 साल कारावास होगा? नहीं, बिल्कुल गलत जवाब। चाहे आप एक छड़ी मारिए चाहे हज़ार मारिए, जो कानून में नियम है उसी के अनुसार आपको सज़ा दी जाएगी। दूसरा कंडीशन यहाँ पे कह रहे हैं कि ए जेड को मार रहा है तो वाई हस्तक्षेप करता है और ए जानबूझकर वाई को भी मारता है, तो ए जेड को स्वेच्छा से चोट पहुंचाने के लिए सजा के लिए और वाई को मारने के लिए अन्य सजा के लिए उत्तरदायी है, तो ये बिल्कुल सही जवाब होगा। तो इसमें से पहला आपका गलत है, दूसरा आपका सही है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ओनली फॉर सेकेंड राइट, मतलब सी ऑप्शन बिल्कुल आपका सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपको बताना है, एक कंडीशन दी गई है, उसके अनुसार आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। कह रहे हैं राम ने एक अपराध किया जिसके लिए एक सज़ा सिर्फ चालीस रुपये का जुर्माना था, लेकिन वह इस राशि का भुगतान नहीं कर सका। फिर आईपीसी को की धारा सड़सठ के अनुसार उसे भुगतान न करने के लिए अधिकतम कितने महीने का जेल हो सकता है? तो मेरे साथी, अगर वो पचास रुपये से कम की राशि है तो दो माह के लिए, और पचास रुपये से ज़्यादा मतलब सौ रुपये की राशि तक है तो चार वर्षों के लिए जेल हो, चार माह के लिए जेल होगा, और उससे ज़्यादा है तो एक साल के लिए जेल होगा। तो कितने माह के लिए मेरे भाई न्यूनतम? दो माह के लिए होगा। अगर पचास रुपये से सौ रुपये के बीच में है तो चार माह के लिए, और सौ रुपये से ज़्यादा है तो कितने, एक साल के लिए आपको कारावास हो सकता है। तो इसीलिए आप ट्रैवलिंग करिए तो टिकट लेके। चलिए अगले क्वेश्चन का जिक्र करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि डॉट डॉट वनारसी अनुसूची, कह रहे हैं वनारसी अनुसूचित जनजातियां एफ डी एस टी के वन अधिकारों को मान्यता दी और एफ डी एस टी लोगों को वन भूमि के अधिकार दिलाएं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, डॉट डॉट के स्थान पे कौन सा भरा जाएगा, तो इसका जो सही जवाब होगा ए बिल्कुल सही आंसर होगा। वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम के अनुसार ये सारी बातें राइट होंगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन एक सिंबल दिया गया है और ये यातायात से रिलेटेड है। कह रहे हैं आपको बताना है कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा। तो ये सिंबल आप समझ रहे हैं, ये क्या हो जाएगा, आगे मोड़ है, ये उसका सिंबल है, तो यातायात से रिलेटेड है। चलिए लास्ट के दस क्वेश्चन और बचे हैं। इसमें आपको बताना है, कह रहे हैं कि यदि किसी नागरिक के सूचना अधिकार अधिनियम के तहत अपील और दूसरी अपील के उपाय समाप्त हो गए हैं तो वह संविधान के अनुच्छेद डॉट डॉट अधीन उच्चतम न्यायालय में जा सकता है। तो मेरे साथी आपको पता होना चाहिए कि उच्चतम न्यायालय के ठीक ना जाने के लिए कौन सा अनुच्छेद है, तो अनुच्छेद बत्तीस ना, अनुच्छेद बत्तीस आपका कहाँ पे ले जाएगा, उच्चतम न्यायालय। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
कह रहा निम्न में से किन पर जनहित याचिका मामलों के रूप में विचार नहीं किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए बिल्कुल सही जवाब होगा, जनहित याचिका मामले नहीं दायर किए जाते हैं। तो मकान मालिक किराएदार मामले में नहीं होता। सॉरी मेरे भाई, ये इसका ये भी सही हो जाएगा। कह रहे हैं सेवा और पेंशन के मामले में ये भी आपका सही हो जाएगा, और पारिवारिक पेंशन के मामले में तो ये भी आपका, मतलब आप कह सकते हैं कि ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब होगा, तीनों कंडीशन सही है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, तात्कालिक न्याय का अधिकार एक मौलिक अधिकार है जो जीवन के अधिकार के अंतर्गत आता है। यह मुख्य रूप से जनता द्वारा मुकदमेबाजी के बाद परिणाम के रूप में परिवर्तित हुआ है। तो मेरे भाई इसका जो सही जवाब होगा आपका ए नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, कह रहे हैं उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित डॉट डॉट के राजपत्र का आदेश, राजपत्र का आदेश के राज्य और केंद्र सरकार के बीच संबंध और अधिकारों के संतुलन को जांचना था और भारत के संविधान के ढांचे के भीतर परिवर्तन का सुझाव देना था। तो डॉट डॉट इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, सी बिल्कुल सही जवाब होगा। सरकारियाँ आयोग जो होती हैं ना उन्नीस सौ नाइनटीन एट्टी थ्री में स्थापित। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद अड़सठ भारत सरकार को अधिदेश देता है कि वह डॉट डॉट खाली स्थान भरना है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी बिल्कुल, गाय व बछड़ों के वध पर रोक लगाया जाए। तो ये कौन सा अनुच्छेद आपका देता है, अनुच्छेद 48 इसका सही जवाब होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें बताना है, कह रहे हैं मोटर यान विधेयक 2019 से संबंधित तथ्यों पर विचार कीजिए। तो 75 का जो राइट आंसर हो जाएगा, चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे हैं, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा इसका राइट आंसर होगा। तो इसमें मेरे साथी सभी ऑप्शन आपके क्या हैं, सही दिए गए हैं, जितने भी कंडीशन हैं वो सब आपका सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कह रहे हैं विश्व स्तनपान सप्ताह विश्व भर में मनाया जाता है। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल सही जवाब होगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा? सी, मतलब एक अगस्त से सात अगस्त के बीच में मनाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कह रहे हैं आठ नौ अगस्त 2019 को ई गवर्नेंस पर बाईसवां राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया। तो ये कहाँ पे आयोजित किया गया ई गवर्नेंस? और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये बिल्कुल शिलोंग में ना किया गया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें आपको बताना है केंद्रीय मंत्री मंत्रिमंडल द्वारा अंतर्राष्ट्रीय समाधान समझौता U N I S A से जुड़े संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन पर हस्ताक्षर हस्ताक्षर की मंजूरी दी गई है। तो ये डेट आपको बताना है। इसका जो सही जवाब होगा वो इकतीस जुलाई बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कह रहा है विश्व मानव तस्करी दिवस 2019 का मुख्य विषय आपको बताना है कि इसका अध्याय क्या था। तो इसका जो सही जवाब होगा आपका राइट आंसर बी बिल्कुल सही होगा, मानव तस्करी। ये क्या हो जाएगा जो आपका विषय था 2019 में। कार्यवाही के लिए अपनी सरकार को बुलावा, ये इसका क्या था, मुख्य विषय था। चलिए तो मेरे भाई इस तरीके से अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, चलिए आज का आखिरी और ये लास्ट नंबर क्वेश्चन आपको बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। कह रहे हैं उत्तराखंड मानव विकास रिपोर्ट 2019 से संबंधित तथ्यों पर विचार करें। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 80 का, आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, इसका जो सही जवाब होगा मेरे भाई ये ये भी आपका सही तथ्य है, ये भी, ये भी, और ये आपका गलत है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका सी बिल्कुल सही आंसर होगा। इसमें आपका ये तीनों तथ्य आपके क्या हैं, राइट हैं, और फोर्थ नंबर आपका क्या है, गलत है। तो मेरे भाई मेरे साथी इस तरीके से हम लोगों ने समान अध्ययन का 40 प्रश्न कंप्लीट कर लिए हैं। I hope ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लग रहा है तो अपने मित्रों के साथ भी आप इसको शेयर करिएगा, और वीडियो जैसी लगी ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और कितने नंबर आप इस सेट से प्राप्त किए हैं उसको भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।